हाई फ्रेंस वेलकम टो माई चैनल फ्रेंस आज मैं आपके साथ पुराने दुपट्टे का एक बहुत ही ब्यूटिफुल रियूज से एर कर रही हूँ तो उसके लिए हमने जो पुराना दुपट्टा लिया है इसमें लेस लगी हुई थी लेस को हम पहले हटा लेंगे और ज सरकल ड्रा करेंगे तो फ्रेंस वीडियो को पूरा जरूर देखें बहुत ही सुन्दर वीडियो है आपके लिए एक बहुत अच्छा इटेम मैंने आपके बनाया है यह सरकल हमने आपके कट कर लिया है अब एक और सरकल हम यहाँ पे लेंगे यह हम लेंगे 15 इंच का तो यह जो सरकल हमने लिया है एक कॉर्णर से हम इसको 15 इंच पे राउंड में सरकल ड्रा करेंगे और यहाँ से इसको कट कर लेंगे यह दो सरकल हमारे पास हो गए हैं दो पीस अब हम इनको स्टीचिंग की तरफ ले चलते हैं तो स्टीचिंग करने के लिए पहले हम इसमें से एक स पड़ा ले लेंगे इसको खोलेंगे और जो इसकी आउलाइन है इसमें जो छोटे वाला पॉंपम है नीचे की साइड में इसको मोड करके उपर से हम लेस को अटेच करेंगे ये हमको दोनों सरकल में अटेच करना है और फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक और सेर जरूर करें चैनल सब्सक्राइब नहीं किया ह तो मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए नोटिफिकेशन हो जरूर करें तो इसको हम पूरा दूसरी साइड तक अटेच कर लेंगे और यहां पर इसको हम सेपरेट करके सिलाई लगा देगे ये दोनों सरकल में हो गया है अब हम इसको वैसे ही फोल्ड करेंगे जैसे हमने इसका कटिंग किया था नीचे रखेंगे बड़े वाला सरकल उसके उपर हम रखेंगे छोटे वाला सरकल एटन नीचे आएगा और उपर आएगा फिप्टिन वाला अब यहां पर जो मार्किंग कर रही हूं ये है फाइव इंच पहले 5 इंच पे निशान लगा लेंगे दोनों साइड में अब हम जो उपर में इसका कौन है वहां से मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे तो ये जो राउंड हम लगाएंगे ये 4 इंच पे हो रहा है ये 5 तक पहुंच जाएगा राउंड करते हुए अब यहां से कट कर देंगे ये कट करने के बाद हम इसको सीधा करते हैं तो ये दोनों के जो बीच का हमने सरकल कट किया था वो बिल्कुल एक बराबर कर लेंगे दोनों कपडों में यहां पे एक जगे मार्किंग करेंगे और इस से फिर हम इसका राउंड मेजर करेंगे यहां पे राउंड आ रहा है 22 22 inch तो इसमें 1.1 inch हम एक्स्ट्रा एड़ करेंगे कपड़ा उतनी length का ले करके यह जो कपड़ा है यह लिया है 2 inch width का और इसके length लिये है हमने 23 और इसमें एक elastic हमने attach कर दिया है इससे 6 छोटा elastic attach हमने आपे किया है अब इसको यहां से सिल लेंगे इसके बाद जो बीच में circle है यहां पे हम इसको attach करेंगे right side में circle राखेंगे और इसको राखेंगे elastic वाले को उल्टी side से और पूरे round में हम यहां पे elastic को attach कर देंगे इधार attach हो गया एक separate सिलाई हम उपर से लगाएंगे right side में यह हो गया है तो friends से कितना सुन्दर skirt बन करके ready है आप इसके लिए matching का